Well, hey guys, hello and welcome to Niti Shiksha and this is Mihir Thakur and today we are going to discuss a very very important topic. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कल 8 दिसंबर के रोज़ दो बजे दोपहर में जो हादसा हमारे देश के अंदर हुआ, जिस हादसे में हमारे सीडीएस बिपिन रावत सर, उनकी पत्नी और साथ ही साथ लगभग 11 और मिलिट्री ऑफिसर्स की जान चली गई, जो नहीं रहे उसके बाद से हमारे देश में काफ़ी मातम भरा माहौल जो है आपको देखने को मिला है। आज उनका अंतिम संस्कार है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि बिपिन रावत सर के biography के बारे में जानेंगे और जो करंट सिनेरियो हुआ है, जो घटना हुई है, वो किस तरीके से हुई है, कहाँ हुई है, उसके बारे में थोड़ा जानेंगे। Biography जो होगा उसमें हम बिपिन सर के सारे चीज़ों को कवर करेंगे, यानी कि उनका जन्म कहाँ हुआ से लेकर के उनके लास्ट लाइफ के करियर तक उन्होंने जितनी बेहतरीन मिलिट्री करियर अपनी गुजारी है, जितनी उपलब्धियां उन्होंने हासिल करी, जिसका आप कह सकते हो कि वर्णन करना भी बहुत ही मुश्किल है, उन सभी चीज़ों को आज हम लोग देखेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग biography है इनकी। तो शुरुआत करते हैं आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को without any further delay. So let's begin. तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे न्यूज़ जो है वो क्या है, अभी की करंट सिनेरियो, घटना कैसे और कहाँ हुई। देखो, 8 दिसंबर के रोज़ लगभग 2 बजे के करीब रावत सर और उनकी वाइफ यानी कि मधुलिका मैम जो है, मधुलिका रावत मैम, उनके साथ साथ ही साथ उनके और 10 अलग जो है मिलिट्री ऑफिसर्स, 4 क्रू मेंबर्स, वो सभी के सभी इंडियन एयरफोर्स की एक हेलीकॉप्टर है जिस हेलीकॉप्टर का नाम है एम सेवेंटीन। ये हेलीकॉप्टर हम लोगों ने रसिया से खरीदी है। इसमें वो लोग जो है सुल्लूर एयरफोर्स बेस से डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज है ना, डीएसएससी, जो कि वेलिंगटन में पड़ता है, वहां जा रहे थे, क्योंकि रावत सर को इस कॉलेज में एक लेक्चर देना था, वहां पे स्पीच देना था और वहां के बच्चों के साथ इंटरेक्शन करनी थी। ठीक है, तो तमिलनाडु कुन्नूर वाला जो जगह है वहां पे इनका हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ। लगभग 10 किलोमीटर ही दूर थे ये अपने डेस्टिनेशन से। अगर आप बात करोगे तो लगभग 5 से 6 मिनट पहले इनकी जो हेलीकॉप्टर है वो क्रैश कर गई। और इस क्रैश में जैसा कि कहा जा रहा है कि मौसम की खराबी की वजह से जो है विजिबिलिटी जो है वो ना होने की वजह से क्रैश हुआ है, लेकिन अभी तक कुछ पक्का रिपोर्ट हम लोगों के सामने नहीं आई है कि एक्चुअली में ये क्रैश क्यों हुआ था। तो जो क्रैश हुई उस क्रैश में रावत सर की डेथ हुई, साथ ही साथ उनकी वाइफ भी नहीं रही और अलग 11 ऑफिसर्स जो थे मिलिट्री ऑफिसर्स उनकी भी जानें चली गई। और बाद में ये कंफर्म हुआ थोड़ी मतलब एक्सीडेंट के बाद इंडियन एयरफोर्स के जो एक ऑफिसर्स थे, यानी कि जो पायलट हैं, वो एक्चुअली सर्वाइव कर रहे हैं। उनको वहाँ के हॉस्पिटल में जो है एडमिट करवा दिया गया है। रावत सर जो है जब उनकी डेथ हुई तो उनका एज लगभग 63 इयर्स ओल्ड हो चुका था, तो इस एज में उनकी डेथ हुई, जो कि काफ़ी दुखद घटना है। अभी काफ़ी लंबा करियर उनके सामने बचा हुआ था, अभी वो और चीज़ें हमारी देश को दे सकते थे, हमारे देश के लिए कर सकते थे। काफ़ी बेहतरीन एक्सपीरियंस था इनके पास, ठीक है। पहले सीडीएस रहे हैं हमारे कंट्री के, ये भी याद रखना आपको बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इनसे पहले सीडीएस की कोई पोस्ट ही नहीं थी हमारे कंट्री के अंदर में, ठीक है। तो सीडीएस की पोस्ट जो है वो बनाई इसलिए गई ताकि तीनों मिलिट्री ऑफिसर्स, तीनों मिलिट्री जो है वो डिपार्टमेंट, जो एयरफोर्स है, जो हमारी इंडियन नेवी है, जो हमारी इंडियन आर्मी है, इन तीनों के हेड जो है वो बिपिन रावत सर थे, ठीक है। और इसलिए चीफ डिफेंस स्टाफ का पोस्ट बनाया गया ताकि हम तीनों ऑफिसर्स यानी तीनों डिपार्टमेंट, एयर हो, नेवी हो और आर्मी हो, इन तीनों में एक इंटेग्रिटी मेंटेन कर करके जो है अपना चल सके। देखो बी मेन क्या होता है कि सर के पास काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस था इस पोस्ट के लिए, काफ़ी बेस्ट पर्सन थे, बेस्ट पर्सनालिटी थे, तो इनके पास काफ़ी बेस्ट जो है एक्सपीरियंस था। तो ये इन तीनों के बीच में इंटेग्रिटी मेंटेन करने के लिए काफ़ी बेहतरीन पर्सनैलिटी थे हमारे कंट्री के लिए। और साथ ही साथ इनके पास इक्विपमेंट शेयरिंग हो गई या फिर स्ट्रेटेजिकली या फिर बाकी और भी जितनी भी मिलिट्री रिसोर्सेज होती है उसको किस तरीके से जो है यूटिलाइज करना है, जो स्ट्रैटेजी है वो कैसी होनी चाहिए किसी भी वॉर के लेकर के, किसी भी सिक्योरिटी, हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी है या फिर हमारे कंट्री की कोई भी सिक्योरिटी है उसको लेकर के, तो काफ़ी अच्छा इनका जो है एक्सपीरियंस था। तो बहुत ही बड़ा इस कंट्री के लिए लॉस है इनका जाना। देखो इनके साथ जो कुछ और ऑफिसर्स मरे थे उनके यहाँ पे नाम दिए गए हैं, आप आराम से इसको पॉज करके वीडियो को पढ़ सकते हो। बिल्कुल आप यहाँ से देख सकते हो कि और बाकी कौन-कौन ऑफिसर्स थे जो कि क्रैश में अपनी जान गंवा चुके हैं। अब हम लोग आते हैं सर के biography के ऊपर। देखो जनरल बिपिन रावत सर जो हैं वो general quartet of Indian army that was appointed first CD यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के तौर पे इनको अपॉइंट किया गया था पहली बार हमारे कंट्री के अंदर में। किस दिन, यहाँ पे थोड़ा सा डेट मिसप्रिंट है, याद रखना आप, 31 दिसंबर 2019 के रोज जो है इनको 2019 में इनको सीडीएस के लिए, सीडीएस के पोस्ट के लिए अपॉइंट किया गया। और 1 जनवरी 2020 को यानी कि अगले दिन जो है ये अपने ऑफिस में जाकर के एंटर होते हैं और इस पोस्ट को संभालते हैं, ठीक है। इनका जो जन्म है वो जन्म 16 मार्च 1958 में पौड़ी उत्तराखंड में हुआ था, ठीक है। इनका डेथ जैसा कि आप सभी को पता है 8 दिसंबर 2021 को कुन्नूर में जो है हेलीकॉप्टर क्रैश तमिलनाडु में पड़ता है जगह, वहाँ हुआ। 63 की एज में इनका जो है वो देहांत हो गया। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें अगर हम तो थोड़ा सा ओवरव्यू आप यहाँ से देख सकते हो कि नेशनल डिफेंस एकेडमी एनडीए के तहत ये मिलिट्री में आए थे और साथ ही साथ यहीं से इन्होंने बीएससी करी। जैसे कि आपको पता है कि ट्वेल्थ के बाद एनडीए जो है वो बच्चे करते हैं और उसके बाद वहाँ से जा करके बीएससी जो होती है एनडीए के अंदर ही होती है इन लोगों की, यानी कि बैचलर वाला जो सर्टिफिकेट होता है। उसके बाद सर्विस स्टाफ कॉलेज से इन्होंने एमफिल किया। उसके बाद यूएस आर्मी यानी कि यूनाइटेड स्टेट से इन्होंने army command and general staff college में वहाँ पे इनकी डिग्री मिली। चौधरी चरण सिंह से इन्होंने पीएचडी किया। इनकी वाइफ है, उनका नाम था मधुलिका रावत, जो कि सेम इन्हीं के साथ ही हेलीकॉप्टर के अंदर थी, जो कि इस हादसे में साथ में ही दोनों चल बसे नहीं रहे। इनके फादर जो है वो लेफ्टिनेंट थे जनरल लक्ष्मण सिंह रावत, और ये गोरखा बटालियन के अंदर में जनरल रहे हैं। ईयर ऑफ सर्विस की अगर बात करें तो 1978 16 दिसंबर को रावत सर ने यानी कि बिपिन सर ने नौकरी के अंदर आए थे, आर्मी में आए थे, और उसके बाद 8 नवंबर तक इन्होंने अपना आ, सेवा दिया देश को। उसके बाद अवार्ड्स की बात करें तो यहाँ पे कुछ ओवरव्यू है, लास्ट में हम लोग सारे अवार्ड को कवर करेंगे, इसलिए यहाँ पे स्किप कर रहे हैं, क्योंकि अवार्ड तो इनको इतनी मिली है, इतनी उपलब्धियाँ, इतनी शानदार शानदार अवार्ड कि आप सोच भी नहीं सकते कि इतने सारे अवार्ड्स एंड ऑनर्स से इनको नवाजा गया है इनके बेहतरीन मिलिट्री परफॉर्मेंस के लिए। ओके, अगर इनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन को हम थोड़ा डिटेल्स में जानने की कोशिश करते हैं तो इनको फॉर्मल एजुकेशन जो है वो Cambridge hall school in Dehradun से इनको मिली, ठीक है। उसके बाद इनको Saint Edward school in Shimla वहाँ जाकर के ज्वाइन हुए। लेटर इन्होंने ज्वाइन किया एनडीए नेशनल डिफेंस एकेडमी इन्होंने ज्वाइन किया। उसके बाद इन्होंने इंडियन मिलिट्री एकेडमी से ज्वाइन करके वहाँ से अपनी पढ़ाई आगे बढ़ाई जो कि देहरादून में है, वेयर इनको अवार्ड से नवाजा गया। कौन सा अवार्ड? सॉवर्ड ऑनररी। काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि ऑनरफुल अवार्ड है ये, इससे इनको नवाजा गया इस कॉलेज के अंदर, इस एकेडमी के अंदर। कॉलेज में देखो, अभी जिस कॉलेज में ये जा रहे थे लेक्चर देने के लिए, उसी कॉलेज से इन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था अपना, जो कॉलेज है defence service staff college Wellington में पड़ता है, यहीं ये जा रहे थे। और देखो कह सकते हो कोइंसिडेंस कहोगे, अनफॉर्चुनेटली ये कैसा इत्तेफाक था कि इस कॉलेज से इन्होंने अपनी पढ़ाई जो है वो ग्रेजुएशन कंप्लीट की, इसी कॉलेज में ये जा रहे थे अपना स्पीच देने के लिए, और इसी कॉलेज में जाने के दौरान जो है इनका मौत हो गया। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कह सकते हो कि अनप्रेसिडेंट एक तरीके का ये रहा है, मतलब कि हादसा जो हमारे देश के अंदर हुई है। उसके बाद इन्होंने सीनियर कमांड कोर्स कंप्लीट किया, कहाँ से? United State Army Staff and Command College Fort Leavenworth Kansas से। उसके बाद इन्होंने अपना एमफिल जो है वो कंप्लीट किया, कहाँ से डिग्री लिया एमफिल का? Defence science and diploma in administration किया इन्होंने computer science from Madras university से। He was honoured with a PhD, PhD भी इन्होंने किया है किसमें? In philosophy from the Chaudhary Charan Singh university Meerut से, जहाँ पे इस पीएचडी में इन्होंने जो अपना एक कह सकते हो कि सब्जेक्ट जो स्ट्रीम रखा था वो था Research in strategic studies on military resources. तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, काफ़ी बेहतरीन एक्सपीरियंस इनका रहा है इन सभी चीज़ों में। हल्का सा इनके फैमिली के ऊपर नज़र डालते हैं तो देखो, चीफ ऑफ डिफेंस जो हमारे सर थे जनरल बिपिन रावत, इनका जन्म जैसा कि मैंने बताया उत्तराखंड में हुआ। फादर लक्ष्मण सिंह रावत थे, गोरखा बटालियन में जनरल रहे। उसके बाद इन्होंने इंडियन आर्मी में सर्व किया on the degree of lieutenant general, इनके फादर, है ना। His mother was the daughter of ex M L A of Uttarakhand. इनकी मम्मी जो थी, इनकी जो माँ है वो, अ, एक्स एम एल ए उत्तराखंड के थे, उत्तरकाशी के, उनकी बेटी थी। और जनरल बिपिन रावत सर की और इनकी वाइफ जो मधुलिका मैडम थी, इनकी जो है दो बेटियां थी, एक का नाम कृतिका रावत था और एक और है। अब हम लोग सबसे शानदार इनका जो biography का हिस्सा है उस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे कि इनका मिलिट्री कैरियर देखो थोड़ा कितना बेहतरीन रहा है। ऑन दिसंबर 16 1978 को सीडीएस बिपिन सर ये असाइन हुए थे पहली बार, ठीक है, fifth battalion of the eleventh Gorkha rifle के पोस्ट पे। उसके बाद the same unit, उसी, उसी यूनिट में जिसमें इनके फादर लक्ष्मण सिंह रावत जो है वो जनरल रहे थे, ठीक है। तो काफ़ी बेहतरीन बात है ये कि इनके फादर उसी यूनिट में थे, गोरखा राइफल में ही, और गोरखा राइफल में ही इनको, अ, फिफ्थ बटालियन में रिक्रूटमेंट हुई थी। He has spend 10 year the counter insurgency, ठीक है, काउंटर इंसर्जेंसी में इन्होंने 10 साल अपना बिताया है, जो कि ऑपरेशन हुआ था। While in the post of the major CDS Bipin sir, Bipin Rawat sir commanded a company in the Uri, ठीक है। देखो उरी का जो अटैक हुआ था हमारे यहाँ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में, उसके भी कमांड इन्हीं के हाथ में थी, तो काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन वहाँ भी आपको देखने को मिला ही था, ठीक है। He commanded his battalion along with the LAC at Kibithu, ठीक है, एज अ कॉलोनल। वहाँ पे ये कॉलोनल के पोस्ट पे जो है वो रिक्रूट करे गए थे। LAC वही बॉर्डर है जो हम चाइना के साथ शेयर करते हैं, line of actual control. After being promoted to the rank of brigadier, his, he commanded sector 5 of Rashtriya Rifle in Sopore, ठीक है। उसके बाद इनको ब्रिगेडियर के पोस्ट पे जो है वो अपॉइंट किया गया, यानी कि प्रमोट किया गया। वहां पे इन्होंने राष्ट्रीय राइफल के अंदर जो है अपना कमांड संभाला। And the multinational brigadier during a chapter 7 mission, ठीक है, चैप्टर 7 मिशन जब चली थी in Democratic Republic of Congo में, जिसको कि आप मोनुस्को के नाम से भी जानते हो, उसमें ये जो है चैप्टर 7 में भी मल्टीनेशनल ब्रिगेडियर के तौर पे नियुक्त किए गए थे। उसके बाद Bipin Rawat assume the role of commanding general on 19th infantry division in Uri, ठीक है, उरी में इन्होंने 19 इन्फेंट्री डिवीजन में कमांडिंग जनरल के तौर पे नियुक्त किए थे। When he was promoted to the rank of major general, उसके बाद इनको वहां के बाद मेजर बना दिया गया। एज ए लेफ्टिनेंट जनरल, ठीक है, ही कमांडेड द 3 कॉर्प्स, ठीक है, जब ये लेफ्टिनेंट जनरल थे उसके बाद इन्होंने 3 कॉर्प्स को कमांड किया, जो कि बेस था Dimapur before taking command of the southern army in Pune. उससे पहले यानी कि जो पुणे आर्मी में इन्होंने, आ, कमांड अपना संभालने से पहले जब ये लेफ्टिनेंट जनरल थे उस वक्त ये थर्ड कॉर्प के अंदर जो है अपना कमांड संभाले थे। उसके बाद अगर हम करें बात तो after being promoted to the rank of army commander, ठीक है, जब ये आर्मी कमांडर के रैंक पे प्रमोट हुए, ही assume the post of the commander general, ठीक है, कमांडर जनरल के पोस्ट पे गए ऑफ सदर्न कमांड, ठीक है, फिर सदर्न कमांड इनके हाथ में आया। Soon after he was promoted to the post of deputy chief of staff of the army. उसके बाद तुरंत बाद इनको deputy chief of staff of the army पे रिक्रूट कर दिया गया, प्रमोट कर दिया गया। उसके बाद ये twenty seventh chief of staff of the army बन गए by the government of India on December 17 2016 and took his office on December 31, 2016. He was also the 57th and final chairman of the head of state committee major of the Indian Army. देखो ये हेड ऑफ स्टेट कमेटी भी रहे हैं ये, जो मेजर ऑफ इंडियन आर्मी के थे उस वक्त, ठीक है, फिफ्टी सेवेंथ फाइनल चेयरमैन थे ये। उसके बाद अपॉइंट किए गए ये, याद रखना यहाँ पे भी थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, सॉरी, जो कि होगा 31 दिसंबर 2019, ठीक है, 31 दिसंबर 2019 को इनको चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पोस्ट पे रिक्रूट किया गया और उसके बाद इन्होंने 1 जनवरी 2020 को अपना वो पद संभाला और ये पहले सीडीएस बने इस पोस्ट के बाद। चलो अब हम लोग इनकी मिलिट्री कैरियर के बाद देखेंगे इनके रैंक और इनकी अपॉइंटमेंट की डेट। सबसे पहले जब ये एनडीए क्वालिफाई करके आर्मी के अंदर आए थे, उसके बाद इनको सबसे पहला जो पोस्ट मिला था वो था सेकेंड लेफ्टिनेंट, ठीक है, सेकेंड लेफ्टिनेंट के पोस्ट पे आए 16 दिसंबर 1978 को, ठीक है। उसके बाद इनको लेफ्टिनेंट के पोस्ट पे जो है वो प्रमोट किया गया 16 दिसंबर 1980 को। उसके बाद कैप्टन बने ये कब, 30 जुलाई 1984। एंड देन मेजर के पोस्ट पे इनको प्रमोट किया गया। मेजर के पोस्ट पे इनको 16 दिसंबर 1989 को जो है वो प्रमोट किया गया। फिर इनको लेफ्टिनेंट कर्नल के पोस्ट पे लाया गया 1 जून 1998 में। उसके बाद इनको कर्नल बनाया गया कब, ना 1 अगस्त 2003 को, ठीक है। फिर इनको ब्रिगेडियर के पोस्ट पे जो है वो अपॉइंट किया गया, यानी कि प्रमोट किया गया 1 अक्टूबर 2007 को, ठीक है। उसके बाद इनको मेजर जनरल बनाया गया किस दिन, 20 अक्टूबर 2011 को। और उसके बाद इनको लेफ्टिनेंट जनरल बनाया गया 1 जून 2014 को। और जनरल बनाया गया इनको किसका, चीफ ऑफ आर्मी सर्विस, ठीक है। ये जो है chief of armed service, army service, इनका ये हेड बने थे 1 जनवरी 2017 को, ठीक है। और लास्ट जो इनका पोस्ट था, जो कि हमारे भारत का सबसे सर्वोच्च पोस्ट था, जिस पे ये थे chief of defence staff general जो थे। अब थोड़ी इनकी अलग-अलग अचीवमेंट भी देखते हैं। देखो इन्होंने नॉर्थ ईस्ट के अंदर में काफ़ी ज़्यादा जो है मिलिटेंसी को रिड्यूस किया। He was the instrumental in reducing militancy in north east, क्योंकि आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया जो है वो एक तरीके का नक्सलाइट एरिया है, काफ़ी ज़्यादा मिलिटेंट एक्टिविटी वहाँ पे देखने को मिलती रही है शुरू से लेकर के, इतिहास गवाह है, ठीक है। With of the highlights of his career in 2005, उसके बाद इनके करियर को काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट मिली 2015 के बाद, सॉरी क्रॉस बॉर्डर ऑपरेशन म्यांमार जो हुआ वहाँ पे इन्होंने अच्छा खासा अपना परफॉर्मेंस दिखाया था, in which the Indian military responded successfully to an ambush of the N S C N K militants, ठीक है। इसके खिलाफ इनके ही नेतृत्व में काफ़ी अच्छा जो है सक्सेसफुली रिस्पॉन्ड इंडियन मिलिट्री कर पाई थी। And the mission was carried out by the operational command of third corps Dimapur under the supervision of Rawat, ठीक है। जब थर्ड कॉर्प्स चल रहा था दीमापुर के अंदर में, उस वक्त भी कमांड इनके ही हाथ में ही थी, यानी कि बिपिन सर के हाथ में ही थी। उसके बाद सबसे बेहतरीन टाइम याद होगा आपको, सर्जिकल स्ट्राइक, सबको पता है बहुत ही गजब का अटैक हुआ था, इंडियन आर्मी ने किया था पाकिस्तानी आर्मी के ऊपर जब उड़ी हुई थी उसके बाद। तो this was also part of the planning for 2016 surgical attack, ठीक है, in which the Indian military cross the line of control into the Pakistan occupied Kashmir, और वहां जाकर के अटैक किया था। उस वक्त रावत सर ने कहा था कि to have been monitoring development from the southern block of New Delhi, ठीक है। उसके बाद इनके द्वारा कहा गया था कि ये जो है मॉनिटरिंग करेंगे डेवलपमेंट का southern block of New Delhi से। तो काफ़ी ज़्यादा ये, अ, बहुत ही बेहतरीन इनका जो है योगदान रहा है हमारे इंडियन सिक्योरिटी के लिए। ओके, तो अब हम लोग इनको देखेंगे, इनके बेहतरीन biography के बाद इनका जो बेहतरीन मिलिट्री करियर रहा है, मिलिट्री सर्व्ड जिस तरीके से इन्होंने इंडिया के लिए किया है, इस नेशन के लिए किया है, जो एक्सपीरियंस इन्होंने अपना दिया, उसके लिए इनको जिस जिस अवार्ड और जिस जिस ऑनर से इनको नवाजा गया, काफ़ी सारे हैं यहाँ आप देख सकते हो। अगर एक एक करके नाम बोलना हम शुरू करें तो देख लो, सबसे पहले बार इनको मिला था परम विशिष्ट सेवा मेडल, ठीक है, ये पहला इनको अवार्ड मिला। उसके बाद अति विशिष्ट सेवा मेडल से इनको नवाजा गया। फिर सेना मेडल, ठीक है, जो काफ़ी प्रतिष्ठित अवार्ड है हमारे, अ, मिलिट्री के अंदर, वो भी इनको मिला था। फिर इनको wound medal, special service medal, Saina Seva medal, Videsh Seva medal, 30 year of long service medal भी इनको मिला, 9 years of long service medal इनको मिला, उत्तम युद्ध सेवा मेडल इनको मिला, युद्ध सेवा मेडल मिला, विशिष्ट सेवा मेडल यहाँ पे इनको देखने को मिला। उसके बाद सामान्य सेवा मेडल इनको मिला, ऑपरेशन पराक्रम मेडल भी इनको मिला, हाई एल्टीट्यूड सर्विस मेडल इनको मिला, fiftieth anniversary of independent medal से इनको नवाजा गया। उसके बाद इनको 20 years of long service medal से नवाजा गया। और, और जो स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, वहाँ पे जो मोनुस्को वाला, अ, ऑपरेशन हुआ था, उसमें इन्होंने काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन दिखाया था अपने एक्सपीरियंस से, उस न-, अ, अवार्ड से भी इनको नवाजा गया। एंड अनफॉर्चुनेटली 8 दिसंबर 2021 को 2 बजे के करीब जो इनकी फ़्लाइट यानी कि इनकी जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुई, उसमें इनके, इनकी पत्नी और साथ ही साथ कई सारे मिलिट्री पर्सनेल भी मारे गए, इनकी मौत हो गई। और जो ये बहुत ही दुखद न्यूज़ रहा हमारे देश के लिए। एंड I hope आपको इनका जो करियर, इनका जो biography है, इनका जो मिलिट्री परफॉर्मेंस जो भी इन्होंने देश के लिए किया, ये बहुत ही पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया है तो वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करो, लाइक करो, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना। काफ़ी सारे कंटेंट हमारे चैनल पर रेगुलर आते रहते हैं। See you in the next one, goodbye, take care, Mihir Thakur signing off. जय हिंद।
Squeeze me oh so tight. Show me.